दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं राजस्थान के भरतपुर जिले के खुददार, स्वाभिमानी, जनप्रिय और देश के ऐसे इकलौते विधायक जिनका मुख्यमंत्री से विवाद के चलते encounter हुआ। वह इस encounter के चलते मुख्यमंत्री को अपनी कुर्सी से हाथ धोना पड़ा। हम बात कर रहे हैं भरतपुर रियासत के राजा मानसिंह की। राजस्थान का जिला भरतपुर, जो भारत में जाटों की एकमात्र रियासत रही है। इस जिले की एक विधानसभा सीट थी डीग कुम्हेर। डीग भरतपुर रियासत की राजधानी भी रही है और आज भी अपने जल महलों के लिए विश्वविख्यात है। ये बात है सन उन्नीस की। राजस्थान में विधानसभा चुनावों का प्रचार प्रसार जोरों शोरों पे था। डीग सीट से राजा मान सिंह निर्दलीय प्रत्याशी थे। राजा मान सिंह इस सीट पर इतने लोकप्रिय थे कि आज़ादी के बाद से लगातार वहां से जीतते आ रहे थे। यहाँ तक कि 1977 की जनता पार्टी लहर और 1980 की इंदिरा गांधी लहर में भी वे निर्दलीय ही जीते। 20 फरवरी 1985 में राजस्थान के तत्कालीन मुख्यमंत्री शिवचरण माथुर की एक बड़ी रैली डीग में होने वाली थी। सुबह से ही कांग्रेसी कार्यकर्ता डीग की गलियों में नारे लगाते और प्रचार प्रसार करते हुए घूम रहे थे। इसी दौरान कुछ अति उत्साहित कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने डीग के किले पर लहरा रहा भरतपुर रियासत का झंडा उतारकर कांग्रेस का झंडा लहरा दिया। भरतपुर रियासत की यह पताका डीग के किले पर पिछले 150 वर्षों से लहरा रही थी। जब झंडा उतारने की खबर राजा मानसिंह के कानों तक पहुंची तो मानसिंह जी गुस्से से आग बबूला हो गए। उन्होंने तुरंत अपनी जोंगा जीप निकाली और सीधे पहुंचे हेलीपैड स्थल पर, जहां पर मुख्यमंत्री शिवचरण माथुर का हेलीकॉप्टर खड़ा था। गुस्से से लाल पीला हुए राजा मानसिंह ने अपनी कार से सीधे हेलीकॉप्टर को टक्कर मारी। पायलट ने दूसरी तरफ कूदकर अपनी जान बचाई। हेलीकॉप्टर पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया और फिर राजा मानसिंह सीधे निकले शिवचरण माथुर के रैली स्थल की तरफ। शायद माथुर जी को हेलीकॉप्टर वाली घटना और राजा मान सिंह के रैली स्थल की तरफ आने की खबर लग चुकी थी, सो वह जल्दी से रैली खत्म करके सड़क मार्ग से ही jaipur निकल गए। राजा मान सिंह रैली स्थल पर पहुंचे और अपनी गाड़ी से खाली स्टेज को टक्कर मारी। स्टेज भर भरा कर गिर गया। डीग में इस घटना के बाद राजा समर्थकों और कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के मध्य लड़ाई की आशंका के चलते शहर में कर्फ्यू लगा दिया गया। राजा मान सिंह के खिलाफ डीग थाने में एक एफआईआर भी हो गई।
21 फरवरी उन्नीस को डीग अनाज मंडी के पास पुलिस और राजा मानसिंह की गाड़ियों का आमना सामना हुआ। डीएसपी कान सिंह भाटी के नेतृत्व में पुलिस ने अपनी गाड़ी राजा मान सिंह की जोंगा जीप के आगे लगा दी और रास्ता रोक दिया। दोनों पक्षों में वाद विवाद हुआ और गहमा गहमी बढ़ गई। इस दौरान गोली लगने से राजा मान सिंह और उनके दो समर्थक हरि सिंह और सुमेर सिंह की मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद पूरा भरतपुर जल उठा। इसकी लपटें मथुरा, आगरा और पूरे राजस्थान में महसूस की गई। इस घटना के बाद राजा मानसिंह के दामाद विजय सिंह जी ने डीएसपी कान सिंह भाटी समेत 18 पुलिसकर्मियों के खिलाफ राजा मानसिंह समेत तीन लोगों की हत्या का मुकदमा दर्ज करवाया। मुख्यमंत्री शिवचरण माथुर पर भी राजा मान सिंह की पुलिस द्वारा हत्या करवाने के आरोप लगे। विरोध प्रदर्शनों के चलते 23 फरवरी उन्नीस को शिवचरण माथुर को मुख्यमंत्री पद से त्यागपत्र देना पड़ा। उनकी जगह हरदेव जोशी को राजस्थान का नया मुख्यमंत्री बनाया गया। बाद में इस हत्याकांड की जांच सीबीआई को सौंप दी गई। यह भरतपुर का पहला मामला था जिसकी जांच सीबीआई कर रही थी। 1990 में राजा मान सिंह की पुत्री कर्णेंद्र कौर दीपा की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को मथुरा जिला न्यायालय में ट्रांसफर कर दिया। यह केस 35 साल तक चला। इस दौरान लगभग इस केस की 1700 तारीखें पड़ी, 25 से ज्यादा जज बदले और चार आरोपियों की मृत्यु भी हो गई। 22 जुलाई 2020 को 35 साल बाद इस मामले में मथुरा जिला अदालत का फैसला आया। फैसले में डीएसपी कान सिंह भाटी समेत 11 पुलिसकर्मियों को दोषी करार दिया गया। व तीन को आरोप मुक्त भी कर दिया गया। सभी दोषियों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई। धन्यवाद दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताएं।